अगला टॉपिक है जो हम लोग ट्रांस्फोर्मर चला रहे हैं उसमें मैंने खतम कर लिया बहुत अच्छी तरीके से जितने कुश्चन कराए हैं वह आप बहुत अच्छे से करिएगा उसमें सारे कॉंसेट लगबग लगब मैंने कवर कराने की कोशिश करी है सेकेंड टॉपिक आता है हमारा एडी करेंट लॉस एंड हिस्टरिसिस लॉस असल में क्या होता है जब ट्रांस्फोर्मर का ये कोर है ये क्या दे रखा है आपको कोर दे रखा है ट्रांस्फोर्मर का और ये किससे बनता है CRGOS material या highly ferromagnetic material भी बोल सकते हैं हम लोग तो ये core बनता है ये कैसे बनता है full course में detail वर्जन में बताऊंगा इसका पूरा manufacturing design ठीक है इसके उपर इस core के उपर हम लोग winding को wound करते हैं एक primary winding एक secondary winding wound करेंगे ठीक है वाउंड करने के बाद जब हम लोग इसको operation में ले जाएंगे इदर supply देंगे current आएगा और इस वाले core से क्या travel करेगा flux travel करेगा flux का flow होगा जब इस core से तो कुछ losses होंगे उन losses को हम क्या बोलेंगे कोनकि core के based losses है तिस वज़े से losses को क्या बोलेंगे हम लोग core loss बोलेंगे ठीक है तो असल में core loss में दो type के loss को categorize किया हम लोगों ने number one hysteresis loss और number two added current loss इन दोनों को जब मिला देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा core loss हो जाएगा तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे हम लोग hysteresis loss की hysteresis loss में असल में hysteresis क्या है इक प्योर magnetic property of Magnetic Materials आथ मेगनेटिक material है इसका pure magnetic property है धशक है एडी करेंड में क्या है electrical property हब यदी करेंड की बाद बार में करेंगे स्वाजिससे में उस पे जादा focus नहीं करते हूं hysteresis पर focus करता हूं अब बात करते हैं hysteresis loss को find out करने का सरी यह loss है इसका आसान सा फार्मूला होगा बता दीजिए हम calculate कर लेंगे बट दिक्कत इस बात की है कि hysteresis loss manufacturer के हाथ में नहीं होता है कि कितना loss होगा इसमें पहले से जब वो यह sell करेगा जब यह sell out करेगा अपना transformer कोई भी manufacturing company तो यह नहीं बोलेगी कि इसमें hysteresis loss इतना होगा ठीक है यह नहीं बोलेगी hysteresis loss पुरा पुरा depend करेगा customer के हाथ में कि वो कौन से voltage और कौन सी frequency पे इसको use कर रहा है उसके basis पे पता लगेगा कि उसमें कितना loss हो सकता है तो यह पुरा पुरा depend करेगा हमारा customer के हाथ में को वो कौन से points पे उसका जो operating point है वो क्या है और मैं voltage और frequency की इसलिए बात कर रहा हूँ कि इन दोनों के collection को आगे चलके हम लोग क्या बोलेगे magnetic flux density point बोल सकते हैं और वो हमारा BH curve आता है देखिए कैसे आता है असल में आपने अगर EMF equation transformer का देखा हो तो इससा कुछ देखा होगा कि अगर मैं मालो even की बात करूँ तो root 2 pi f 5 n1 ठीक है n1 यह हो जाएगा इसको मैं थोड़ा से elaborate कर दूँ तो क्या हो जाएगा root 2 pi f 5 की जगे मैं क्या कर दूँगा b a 5 equal to b a into n1 ठीक है तो मैं क्या बोल सकता हूँ यहां सा कि area constant हो जाएगा area constant number of tons constant pi constant root 2 constant तो b को और यह कौन सा होता है maximum वाला कई बार बार मैं पूछा गया है कि EMF equation में जो flux है जो flux है और magnetic flux density है वो क्या होती है rms peak maximum इस तरह से पूछा जाता है तो आपको क्या बोलना है यहां पर maximum value होती है ठीक है तो यहां से proportional to e1 divided by f ठीक है voltage divided by frequency और यह कहीं न कहीं जो e1 induced EMF होगा वो कहीं न कहीं supply voltage पर भी depend कर रहा है इसलिए approximately हम क्या बोलते है supply voltage upon frequency का ratio तो b represent क्या कर रहा है magnetic flux density क्या represent कर रहा है ratio of voltage to the frequency और मैं क्यों b पर आया हूँ इसको b के atom में क्यों निकाल के लाया हूँ क्योंकि क्या होगा जब आप b h curve draw करेंगे खास कर b h curve draw करेंगे देखें b h curve जिसको हम hysteresis कर भी बोलते है mechanical वाले stress strain कर भी बोलते है क्योंकि material basis है तो mechanical में material तो होता ही होता है न तो यह b h curve की अगर मैं बात करू तो b और h ठीक है b h curve को full course में मैं पूरा 1.5 घंटा पढ़ाऊंगा कैसे बनता है यह ठीक है अभी मैं shortcut में बता आता हूँ b a और b is proportional to क्या होगा 5 b होता ही है और h is proportional to i am circuit law h.dl equal to i enclosed ठीक है हमें b और h पर रहता हूँ खास कर अब चलिए अगर माल लीजिए hysteresis curve बनेगा कोई भी एक certain voltage और certain point के लिए तो यहां से शुरुवात में जब linear जाता है linear जाता है फिर non-linear होने लगता है सपोस्कर इस point पर operate हुआ तो यहां से एक magnetic flux density जिस पर operation हो गया अब इसको कोण represent कर रहा है it is the ratio of voltage into the voltage upon frequency अब मान लीजिए इस material पर किसी इसी transformer पर सेम transformer कोई और customer आया जिसने घर पर ले जा कि कोई voltage और frequency में changes कर दी कि नहीं मैं दूसरा voltage या किसी वज़े से उसके यहां पर voltage और frequency का वो value नहीं रहा जो यहां पर value था तो उसका operating point हो सकता है थोड़ा सा आगे गया हूँ तो उसका operating point थोड़ा सा और आगे गया और यहां से बीच कर बना हो उसका ठीक है तो यह all of BH इस BH कर्व का जो एरिया है वो into volume of iron volume of iron volume of iron काई में होता है मीटर क्यूब में होता है ठीक है इंटू frequency इंटू frequency असल में यह formula होता है बट यह area calculate करना इतना आसान नहीं होता है क्योंकि यह area किस से बनेगा जो customer किस voltage और किस frequency पर यह क्या है transformer workout कर रहा है ठीक है तो इस तरीके से चलेगा तो हम लोग इस formulation numerical crack नहीं करेंगे यह design aspects पर नहीं जाएंगे बहुत जादा detail version हम लोग चलिए अब हम लोग किस से चलेंगे हमने क्या करा कि एक empirical formula इजाद किया empirical formula क्या बुलता है यहाँ पर कर देते हैं चलो यह eddy current वाला है भी यह काम करते हैं यहाँ पर नहीं करते हैं लोग इसको इधर ही कर देते हैं कहीं पर empirical formula empirical formula इजाद करेंगे तो empirical formula में क्या होगा डब्ल्यू एच इस proportional to इस proportional to बी एक्स maximum into frequency अब इस proportionality के अंदर ही क्या होगा एक volume भी होता है proportionality sign के अंदर क्या जब उस sign को replace करते किसी constant से तो उस constant के साथ साथ एक volume भी इंट्रोड्यूस होता है कि volume क्या है ठीक है तो क्योंकि volume of iron क्या है बट हम लोग अभी किस पे बात करेंगे volume हमारे ug syllabus में बहुत जादा नहीं है design का party इसलिए volume की बात यहाँ पे नहीं करते तो एक simple सा formula आपके सामने बनता है जो कि आपको याद रखना है wh और यह जो x होता है estimates constant होता है इसकी value कहां से कहां तक vary होती 1.4 से लगा के 2.5 तक vary होती है अगर कुछ given दे आपको numerical में तो वाली value ले ले लेना है और नहीं given हो तो क्या ले लेना है अपनी तरप से 1.6 हम लोग मानत रही है ठीक है तो इसी तरच पर अगर यहां पर यहां पर हम क्या लिख सकते हैं v by f रेशो अगर constant होगा इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं अगर हम लोग यहां पर 1.6 ले किस formula को करें तो यहां पर wh is proportional to voltage 1.6 और frequency भी क्या आएगा 1.6 frequency उपर जाएगा तो कितना हो जाएग minus 0.6 ठीक है मैंने b की जाए क्या लिख दिया है v by f का रेशो कर दिया है इस वज़े से उपर जाएगा तो इस तरीके से लिखा जा सकता है ठीक है तो यह आपको जो भी मैं bracket में बना रहा हूँ फॉर्मूले आपको याद रखना है अभी भूल जाए numerical में कैसे apply करना मैं ठीक है अभी मैं conclude कर दूँगा बाकि डिटेल सब फूल कोर्स में पढ़ा जाएगे अभी क्रेश यह रेंग बूस्टर कोर्स इसलिए पढ़ाए जा रहा है कि सिर्फ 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 स्मॉल कॉंसेप डिसकस करें ताकि आपका थोड़ा सा रिविजन हो जाए ठीक है तो चल क्या Electrically conductor है गया गया 5 जली बिग्यस डिसडवांटेज मैं इसलिक मैं कोई गया होते जा रहा हुगा इस पर से हम् रहां जाती चारा हुगा उगा माइन्युट सा ओस चेंजिन torend इंड्यूज E-MF create होगा, उसकी वज़े से current circulate हो जाता है, और वो circulate जो current होगा, वो इस material के अंदर flow करता है, जिसलिए इसको circulating current या eddy current दुनों बोलते हैं हम लोग, इस eddy current से क्या-क्या loss होगे, क्या नहीं होगे, सब बात की बाते हैं, तो यह जो eddy current होगा है, pure electrical property है, तो eddy current का जो proportional है, तो वो क्या हो जाएगा हमारा, यह suppose कर इंड्यूज E-MF upon resistance, यहाँ पर इस material का कुछ ने कुछ resistance होगा, तो वो भी हम लोगों ने count कर लिया है, तो इंड्यूज E-MF का square, V square upon R, यह power decide करता है, और यह proportional असल में होता क्या है, EMF pattern के proportional होता है, इसको आगे चलके हम हम लोग voltage proportional भी बोल सकते हैं, voltage proportional भी बोल सकते हैं, even करके, या भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, even proportional, या फिर आगे चलके हम लोग इसको बोल सकते हैं, कि voltage proportional हो सकता है, voltage का square का proportional, तो आपको यह formula ज़्यादा याद रखना है, यह सारी चीजे बताई जाएगी, RE कहां से आय V की जगे मैं B और F का product introduce कर दूँ, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर WE is proportional to B square और F square, अब गाइस मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, कि eddy current is independent to the frequencies point को ध्यान में रखिएगा, full course में, मैं proof करके बताऊँगा, ठीके, कुछ लोग यहाँ पर frequency देखके, क्या बोलते हैं, frequency के proportional, eddy current frequency पर proportional नहीं है, it is independent to the frequency, यह सिर्फ फर्चनल आप voltage square proportional बोलिएगा, ठीके, numerical में कैसे use करना है, वो करेंगे, बट आप independent to the frequency मानिएगा इसको, ठीके, तो चलिए, इतनी बात हो गई, eddy current और hysteresis लोग, इतनी information के बाद आप numerical कर सकते हो, बढ़ी आसानी से, अब मैं आपक थोड़ा सा numerical oriented बताता हो, इतनी चीजे याद नहीं रखने का आपको, आपसे question में बोला जाए, suppose कर एक question आया, question number one, जिसमें सबसे पहले, eddy current और hysteresis loss के अगर बात करेंगे, तो सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, उसका V by F ratio चेक करना है, ठीके, तो अगर मान लिए, एक question इसा है, जिसमें V by F ratio क्या है, constant है, क्या है, constant है, तब हम लोग क्यों जो formula बन जाएंगे, वो formula क्या बन जाएंगे, W, H, अब देखो इसमें, B constant हो गया, तो किसके proportional हो गया, ठीके, और यहाँ पर constant हो गया, भी, तो क्या कर सकते हैं, हम लोग कि W, E, इस proportional to, इस proportional to क्या हो जाएगा, यहाँ पर F square, ठीके, यह क्या हो जाएगा, हमारा F square हो जाएगा, तो यह दो चीजे हैं, हमको याद रखना है, कि V by F ratio अगर constant है, तो यह दो formula का proportionality relation ऐसा हो जाएगा second आता है, कि अगर constant नहीं हो, तब क्या होगा, तो case number 2 ले ले या question number 2 ले जहाँ पर V by F ratio क्या है, not constant, not constant, तब क्या होने वाला है, तब क्या हो जाएगा, कि W, H, इस proportional to, V, 1.6, F, minus 0.6, ठीके, क्योंकि यह constant नहीं बना हुआ है, इसलिए यह वाला formula, पुरा-पुरा formula आपको लगाना पड़ेगा, ठीके, और second, W, में कुछ नहीं करना है, voltage square, जो original इसका formula है, ठीके, voltage square, तो इस तरीके से हम क्या बोल सकते हैं, कि आपको सिर्प दो चीजों पर ध्यान रखना है, दो type के ही question का category होगा, बाकी मैं अभी question कराऊंगा, जिससे और clarity आईगी आपको, आपक अब मैं एक और चीज़ बता दू को, दोनों को मिला के हम क्या बोल देंगे, core loss, क्योंकि असल में है किसका सब कुछ, core का है, तो इस वज़े से core loss क्या आ जाएगा, दोनों जब loss को मिला दूँगा, that is WC for core loss, तो WC core loss है, तो इसमें आ जाएगा, WH plus WE, दोनों का जो है, क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम लोग, core loss, core loss, अब मैं इनके proportionality constant वगेरा कैसे हटाना है, क्या cage और केई जो introduce करना है, सब निमारिकल में करूंगा, तो इतना थियोरी आपको पता होना चाहिए, core loss, hysteresis loss और eddy current, इस साल मेरी surety है, या या फिर core loss, इन तीनों को मिला के हो सकता है, कि एक question इस बार gate 20-20 में आए, तो चलिए जल्दी से हम लोग question discuss कर लेते हैं इनके उपर, कि दोनों के उपर question किस तरीके से होंगे, और आपको कितने कम time में और कैसे thought देना है question के उपर, वो develop करते हैं, तो guys चलिए बढ़ते हम ल आपके questions आते हैं, तो basic concept में कहीं ना कहीं mixing होके, या confusion होके, जल्द बाजी में खास कर इस type के question गलत होंगे, intentionally गलत नहीं होंगे, आप तिक जरूर लगाएंगे, बट जल्द बाजी में कहीं बार ये question गलत हो जाते हैं, पढ़िये question, for a single phase transformer, the supply frequency and voltage are both increased by 10%, voltage and frequency दोनों 10% से increase कर आपको percentage change के बताना है, AD current और hysteresis में, जब voltage and frequency दोनों 10% से increase कर रही है, ठीक है guys, तो चलिए देखते हम लोग, और सारे के सारे देखिए, जो भी है, कुछ minus sign है, कुछ minus sign है, कुछ minus minus दिखाए देंगे, क्योंकि changes हुआ है, तो वो increase भी हो सकता है, decrease भी हो सकता है, तो हम लोग वो commonsense लगाना, अगर increase हो रहा तो positive वाला answer लगाएंगे, और decrease हो रहा होगा तो negative वाला answer लगाएंगे, तो चलिए, अगर यहाँ पर voltage और frequency, voltage और frequency दोनों ही 10% से change और इसका मतलब क्या है, V by F का जो ratio है, वो क्या है, constant है, V by F का ratio क्या है, constant है, तो यहाँ पर हम क्या बोल दें अब eddy current में क्या है, कुछ student ऐसा बोलेंगे, sir, eddy current is proportional to, जब V by F constant है, तो क्या कर सकते है, हम लोग, F square कर सकते है, but मैंने एक और statement बोल रखा है आपको, कि eddy current is independent to the frequency, थोड़ी दरकली मान लीजिए, वो सब मैं चीजे बताऊंगा, बाद में, full course में, तो अगर यहाँ पर यह नहीं, और अगर कुछ student ऐसा करे, कि ठीक है, हमें frequency से मतलब नहीं, sir, ने बताए, कि original जो formula आपका वो लगाईए, तो original formula कुन सा है, voltage square, तो दोनों से answer सेम आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम थोड़ी दिर के लिए क्लिए क्लिए, एड़ी current का, जब frequency वगरा सब change हो रही है, तो हम लोग directly क्या लिखेंगे, original formula लिखेंगे, जो कि क्या है, voltage proportional है, अब ठीक है, दोनों हो गया, यहाँ पे frequency proportional, यहाँ पे voltage square का proportional, ठीक है, तो यहाँ उससे भी कर सकता है, frequency square से भी करोगे, answer में कोई changes नहीं आएगा, ठीक है, तो अब चलिए देखते है, शुरुआत में मा 1.1 V1 और F2 जो भी होगा, वो कितना हो जाए, 1.1 F1, मतलब V1 का 10% ज़्यादा, इस तरहीं सरक सकते हैं में लोग, तो WH क्या हो सकते है, WH2 अपों WH1, equal to F2 divided by F1, तो WH2 कितना हो जाएगा, यहाँ पे, F2 कितना है, 1.1 F1 divided by F1, और into WH1, तो यहाँ पे F1, F1 cancel, तो WH2, नया जो hysteresis loss आ रहा है, वो क्या है, 1.1 times of WH1, इसका मतलब, plus 10% से, plus 10% से increase कर रहा है, ठीक है, increase कर रहा है, तो अभी हमें increase, decrease तो नहीं पूछा, सिर्फ changes पूछा है, तो कितना है, 10% से, तो plus changes, क्योंकि increment है, तो इसलिए वज़े से क्या लिखेंगे, हम लोग, plus 10%, ठीक है, अब next देखें, अगर हम लोग, और option एक बार देख लीजिए, option क्या दे रहा है, percentage change in the hysteresis loss and AD current, मतलब, पहले वाला यह क्या है, hysteresis और यह क्या है, हमारा AD current, तो एक निकालने के बाद, competitive exam में, जो MCQ वाली जितने भी exams होते हैं, एक बार आप option चेक कर लीजिए, तो option चेक करते से ही, आपका answer आजाएगा, option क्या है, plus 10, एक ही option में, एक answer होना चाहिए, पर फिर भी हम लोग AD current को check करेंगे, ठीक है guys, अगर आपका answer यहीं से आ चुका था, क्योंकि इस AD current calculate करने की जरूत नहीं है, हाँ, बश अर्त है कि yes, correct निकला हो, अगर यही गलत हो गया होगा, तो फिर द V1 का whole square, तो WE2 कितना हो जाएगा, V2 कितना रख देंगे हम लोग, 1.1V1 divided by V1 का whole square, WE1, इधर चले गया, तो यहाँ से WE2 कितना हो जाएगा, यह लगबग 1.21, इसका square करेंगे हम लोग, 121, 11 का square, तो point लगा दिया हम लोगोंने, WE1, तो यह कितना हो जाएगा, 21%, 21% क्या हो ज तो आप में से बहुत सारे students यह question कर रहे थे, बट मुझे एक clarity देनी थी, V by F में क्या होता है असल में, ठीक है guys, I hope आपको समझ मा आयागा question, हम जल्दी से next question देखते हम लोग, so next question दिख रहा होगा, आपको question number 6, बहुत बढ़ा सा question और यह जब आपकी gate के असल exam में जब दिखाए देता ही है, ठीक है, आपको बहुत बढ़ा दिखरा होगा, screen के उपर और बढ़ा दिखाए देता है, तो आपको घबराने के जरूत नहीं, ऐसे questions आप में से कई लोगों ने बहुत बार कियोंगे, बट क्या होता, उस दिन 3 गंटे में pressure situation में कई बार calculation error हो जाता है एसे questions में, conceptual दिक्कत नहीं आएगा, आप ट्राई करोगे, इसी concept है, ठीक है, बट calculation mistake हो सकता है, तो मैं अपनी तरप से, मैंने तो वैसे काफी लोग को पता भी होगा, इसमें एक तरीका है कि दो equation को कैसे solve करना है, चली देखते हैं, सबसे पहले इस question को अच्छे समझने, द आप question बड़ी आसानी से solve कर दोगे, ठीक है, क्योंकि loophole रहता है, वो loophole पकड़ना है, और आप question crack कर दोगे, बड़ी आसानी से, तो चली देखते हैं, इसमें, सबसे पहले, the core loss of a 230 slash 115, 230, 115 volt, 50 hertz transformer is measured from 230 volt side by feeding the primary side 230 from a variable voltage and frequency source while keeping the secondary open circuited, ये किसमें होता है, just like हमारा open circuit test, आगे होता है, the core loss is measured to be 10504, तो variable voltage और variable frequency है, जहां पर एक बार हम लोगोंने क्या किया है, कि अगर 230 volt और 50 hertz की supply दी है, तो हमारा जो core loss है, वो कितना हो जाएगा, हमारा जो core loss है, WC loss जो है, 1050 loss है, core loss में अभी मैंने बता चुका हूँ, add your hysteresis दोनों रहेगा, ठीक है, next क्या बोला ह है, the input core loss is again measured to be 500 watt, कितना है अगें, 500 watt है, और कितने पर यह, 138 volt, 138 volt, 30 hertz, 30 hertz frequency पे measure किया है, दो बार core loss अलग-अलग measure किया, अलग-अलग voltage और अलग-अलग frequency पे, तो चलिए, मैं अल्रेडी बता चुका था, BH करो मैं अभी थोड़ी दिर पहले, कि हमारे customer के हाथ में कौन से voltage frequency पे अपरेट कर रहा, उसके हिसाब से चीजे changes होगी, चलिए आगे, the hysteresis and eddy current losses of the transformer, core loss नहीं पुछा आप से, क्या पुछा अलग, individually पुछा है, hysteresis and eddy current losses of the transformer for 230 volt, 230 volt, 50 hertz supply के उपर, बताईए, कि इसमें core loss नहीं पुछा है, core loss में क्या है, hysteresis plus eddy current, दोनों है, तो वो individually आप से पूछा है, ultimately दोनों को plus करेंगे, तो core loss होगा, तो यह question है, तो question इस तरीके से हम लोगों ने क्या कर लिए, decode कर लिए, चार option आप question पढ़ने की जरूत नहीं है, आपको 2 case दे रखे, third case को निकालना है, आप सबसे पहला मैं इस तरीका बता तक V by F ratio constant है या नहीं है, पहले चेक कर लिजिए, तो यहाँ पर अगर 230 by 50 करेंगे, तो 4.6, इन दोनों को करेंगे 4.6, हाना, 230 divided by 50, तो that is 4.6, इन दोनों को करेंगे, तो भी 4.6, और इन दोनों करेंगे, तो भी क्या आ जाएगा, 4.6, इसका मतलब क्या है यहाँ से, कि V by F ratio, V by F ratio क्या है, constant है, ठीक है, V by F ratio क्या है, constant है, चलिए, अब जल्दी साम लोग क्या कर लेते हैं, कि अगर यह core loss है, core loss, तो यह यहाँ पर WH plus WE का summation है, और अगर यहाँ पर क्या होगा, कि WH is proportional to क्या होता है, B maximum F, ठीक है, तो proportionality अगर constant हटा दे, proportionality constant हटा दे, और यह भी क्या है, constant है, तो मैं क्या कर देता हू जो भी चीज़े सारी-सारी constant है, उसका एक constant introduce कर देता हूँ, KH into F, ठीक है, तो यह हमारा formula, किसका बन गया हमारा formula, hysteresis loss का, तो जब भी hysteresis loss निकालना पड़ेगा, हमें different frequency पे, तो एक बार अगर KH की value find कर ली, जो की constant है, तो किसी भी frequency पे हम लोग hysteresis loss निकाल सकते हैं, तो चलि verify करे question में, ठीक है, तो same question, same इसका थोड़ा सा अलग version और सारी value same, exactly 2016 में आया हुआ question है, ठीक है, तो यहाँ पर अगरम लोग addy current की बात करेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, B square और F square, तो यहाँ से यह भी constant होगा, B constant है, V by F ratio constant है, तो W is proportional to, W is proportional to क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर proportionality sign हटा देंगे, तो K E introduce और F square, तो यहाँ से addy current भी find out किया जा सकता है, addy current, ठीक है, तो addy current का, proportional to voltage square, voltage को बार में ने लिख दिया, B square और F square में, ठीक है, तो अब यहाँ से अगर मुझे core loss लिखना पड़े, तो core loss क्या लिख सकते हैं, हम लोग W C, K H, इसको replace कर दे करते हैं, क्योंकि जातर क्या करते हैं, अब इस equation में value put करते जाएंगे, दो equation, दो variable, और यह आपका K H, और K E find out हो जाएगा, कैसे करोगे यहाँ से, आपके पास frequency और core loss है, दो core loss है, frequency दो है, तो अलग-अलग core loss पे अलग-अलग frequency रख देना, तो आपको दो equation मिलेगी, और और नो निकालने, केज और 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 केज निकल गया, यहाँ put करोगे, तो add current और status losses आराम से निकल आएंगे, बट students होता क्या है, कि virtual Kelsey होने की वज़े से, दो equation को solve करना इतना आसान नहीं है, जो हमार पास physical Kelsey था था कर लेके आजाओ, WC divided by F equal to KH plus KE into F, मैंने frequency common लेके इधर divide कर दी, अब इस equation में क्या करूँगा, सारी value put करूँगा, इस वाली equation में, कैसे, जल्दी से देख लेते, तो number one case, कोरलोस कितना है हमारा, कोरलोस है, 1050 divided by frequency कितना है, इस पर 50 Hz, 50 Hz equal to KH, KH plus KE into 50, ठीक है, तो equation number one, second equation put करते हैं, second case, वापस से कोरलोस कितना है, 500 कोरलोस है, frequency कितना है, इस पर हमारा, 30 Hz frequency है, तो 30 कर दिया, तो यहाँ से KH plus KE into 30, तो यह दूसरा, अब इसमें फाइदा ही हुआ, दो equation, दो variable में, कि हमें कुछ भी नहीं करना पड़ा, directly आप माइनस कर दीजि तो यहाँ KH, KH क्या हो जाएगा, cancel out हो जाएगा, KH और KH क्या हो जाएगा, cancel out, तो यहाँ से, अगर मैं इसको solve कर दूँगा, इसको solve कर दूँगा, यहाँ पे, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, इसको कर लेते पहले, तो 20 KE और यहाँ पर, यहाँ पर हमें मिलेगा 105 divided by 5 तो यह तो हमार पास Kelsey होता ही वर्चॉल नहीं अभी तो मैं physical use कर रहा हूँ आप वर्चॉल करिएगा practice पूरी की पूरी वर्चॉल Kelsey से करिएगा ज्यादा फाइदा रहेगा तो 21 minus 50 divided by 50 divided by 3 50 divided by 3 तो 4.33 divided by 20 तो यह आ जाएगा मेरे पास के का value है यहाँ पर कितना हो जाएगा यहाँ पर मैंने पूरा कर दिया है इसको पूरे को solve कर देंगे यहाँ पर तो यह आ जाएगा 21 21 minus 50 by 3 तो जब इसको solve कर देंगे तो के मेरे पास आ जाएगा 0.216 के आ चुका है के आ चुका है तो केज निकालने लॉस निकालूँगा एडी करेंट लॉस मुझे निकालना है डबल्यू ए कुणसी फ्रिक्वेंसी पर निकालना है मुझे 50 हर्स पर निकालना है तो केई 0.216 इन्टू 50 इसे multiply by 50 कर दीजिए तो आपका क्या आ जाएगा यहाँ पर यहाँ पर यह लॉस न, न, New फिफटी का स्क्वेर है ना यहाँ पर 0.216 0.216 0.216 0.25 इसिए स्क्वेर कर दिजिए तो लग ब्लग बगभग बगभग लग बगभग 540 वाट के आसपास क्या आ जाएगा हमारा एडी करेंट आ जायेगा टो तो 540 के आसपास कौन सा दिख रहा है मुझे 552 नहीं यह नहीं यह वाला ओप्शन्स पढ़ लिजे कोश्चन में हिस्टेजिस एडी पहले हिस्टेजिस बाद में एडी है इसका मतलब 542 एप्रोक्सिमेटली दे रखा है क्योंकि यह जो आएगा इसका बहुत वैल्यू आगे कई बार चार ओप्शन को आपको कॉमन सेंस बेसिस कोशन होता है कि आप कॉमन सेंस लगाई हो डियरेटली ओप्शन टिक करिए ठीक है तो चली देखते हैं हम लोग एडी करेंट अगर यहां पर इसको पूट करेंगे तो यहां पर 21 इक्वल टू के एच प्लस 50 इंटू 0.21 तो यह आ जाएगा हमारा 21 माइनस 50 इंटू 0.216 तो आ जाएगा के एच आ जाएगा 10.2 के एच कितना आगे 10.2 कितना आ जाएगा डव्यू एच 10.2 इंटू कुन से फ्रेक्वेंस पर निकालना है 50 पर निकालना है 50 इंटू 50 कर देते इसमें तो यह आ जाएगा 510 510 तो अब हम लोगों ने क्या किया है यहाँ पर 0.216 को भी पूरा नहीं लिया है इसके 10.2 को पूरा नहीं लिया है इसके वज़े से एप्रॉक्सिमेट एंसर चलेगा क्योंकि option अबेलेबल है but numerical data में जो भी exactly और आपको gate में mention रहेगा कि decimal की कितनी place तक आपको solve करना है तो इस च तरीके से question solve जाएगा तो आपसे core loss पूछे तो इन दोनों को add कर दीजेगा और अगर आपसे इंडिजल पूछा तो इंडिजल यह भी हम लोगों ने निकाल दिया चलिए next question देखते है